श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। सोमवार का दिन बहुत ही खास होता है क्योंकि यह दिन शिव जी को समर्पित होता है और केवल पांच सोमवार इस उपाय को कर लेंगे तो आपका जीवन संवर जाएगा, आपकी हर एक मनोकामना पूर्ण होगी। आपकी जो भी मनोकामना है उसके लिए हम एक छोटा सा उपाय बता रहे हैं। यह आपको शिवलिंग पर करना है और पांच सोमवार तक करना है। पांच सोमवार लगातार भी कर सकते हैं या फिर आप बीच में कोई समस्या आ जाती है, पीरियड्स की प्रॉब्लम आ जाती है लेडीज़ों को, तो वे स्किप भी कर सकती हैं। फिर जब सब नॉर्मल हो जाए उसके बाद भी आप कर सकते हैं। इसके कुछ नियम होते हैं, वो हम पहले बता देते हैं आपको। अगर आप बीमार हैं या फिर बुज़ुर्ग हैं, दवाइयाँ चल रही हैं तो इस व्रत को ना करें। अगर आपके डिलीवरी हुई है, बच्चा छोटा है, तो भी आप इस व्रत को ना करें। यह व्रत किसी भी सोमवार से शुरू किया जा सकता है और इस व्रत में नमक भी खाया जा सकता है। इस व्रत में मीठा भी खाना उचित है, तो आप मीठा जरूर खाएं। शाम के टाइम आपको व्रत खोलना रहेगा, इस बात का ध्यान रखें। सुबह आप नहा धो करके सोमवार के दिन शिव मंदिर जाना है आपको, तो शिव मंदिर जाएं, अपनी थाली सजा लें। थाली में आपको पांच घी के दीपक रखना है, जो कि शिवलिंग के लिए हमें आटे के दीपक बना करके रखना है, जो कि शिवलिंग के समीप हम प्रज्वलित करेंगे। और आपको ध्यान रखना है कि पूजा की संपूर्ण सामग्री आप लेकर के जाएं, जो भी आपके पास अवेलेबल है, और आप बेलपत्र और समीपत्र जरूर रख लें। मंदिर जाएं और शिव मंदिर जाकर के वहां पर शिवलिंग पर जल समर्पित करें। उसके बाद भगवान की विधिवत पूजा करें। उसके बाद पांच दीपक जो ले गए हैं उन्हें वहां पर प्रज्वलित करें। पांच दिए में से एक दिया आप प्रज्वलित ना करें, उसे वापस ले आएं घर। अपने घर ला करके आप उस दीपक को घर के अंदर प्रवेश करने से पहले अपने राइट हैंड साइड में दरवाजे के पास उस दीपक को रख करके प्रज्वलित कर दें, फिर घर के अंदर प्रवेश करें। घर के अंदर आने के बाद आप अपनी पूजा की थाली वैसे ही वैसे रख दें, क्योंकि शाम को भी वही थाली को हमें ले जाना है। इसके बाद आप अपने घर के नित्य कार्य करें और व्रत में जो भी फलाहार करना है वह फलाहार कर सकते हैं। फलाहार कर लें, फिर शाम के वक्त आपको कुछ मीठा बनाना है। कुछ मीठे में आप खीर बना लें, कोई भी ऐसा भोग के लिए बना लें, हलवा हलवा खीर वगैरह जो भी आपको बनाना है वो तीन कटोरियों में रखें और उसी पूजा की थाली में रख करके फिर से मंदिर लेकर जाएं। शाम को मंदिर जाना है, सोमवार के दिन ही यह उपाय करने हैं दोनों। शाम को मंदिर जा कर के आपको दो कटोरियों का भोग भगवान भोलेनाथ को लगा देना है। उसके बाद एक बची हुई कटोरी को आपको वापस घर ले आना है। घर ला करके उस कटोरी का भोग सबसे पहले आपको ग्रहण करना है। आप वो भोग किसी को ना दें, इस बात का ध्यान रखें, वो आपको ही खाना है। और जो भी मनोकामना है भगवान शिव से कहकर आए, दोनों वक्त जा कर के आप कहकर आए जो भी आपकी मनोकामना है।
बस इतना सा आपका व्रत रहेगा। आप इस व्रत को शाम को खोल सकते हैं उस भोग के खाने के बाद। आप देखेंगे कि देखते ही देखते पांच सोमवार भी नहीं निकलेंगे और आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। इससे रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिए, हम ज़रूर बता देंगे आपको, क्योंकि हमने खुद ने इस व्रत को किया है। आप इस व्रत को जरूर करके देखें। आपकी जो भी समस्या है, जो भी मनोकामना, वो मनोकामना शीघ्र से शीघ्र भोलेनाथ पूर्ण करेंगे। आप भोलेनाथ पर विश्वास रखें और अपनी मनोकामना पूर्ण करने के लिए इस व्रत को सोमवार के दिन से शुरू करें। दोस्तों, कई ऐसे उपाय हैं जो पूजनीय श्री पंडित प्रदीप जी मिश्रा द्वारा बताए गए हैं और हमने हमारे चैनल पर डाल रखे हैं। आप जरूर देखिएगा, इनसे आपके जीवन में काफ़ी बदलाव आएगा, आपकी समस्याओं का समाधान होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।